मित्रों, दोस्तों एंड फ्रेंड्स, आज मंगलवार की शाम DialogueWithProfNirmalGupta में आप सभी का दिल से सादर अभिवादन, खुशामदीद एंड वेलकम करता हूँ। 2 अक्टूबर के पावन दिवस पर बहनों और भाइयों, आप सभी को महात्मा गांधी के 150वें और लाल बहादुर शास्त्री जी के 114वें जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज है 2 अक्टूबर का दिन और आज का दिन है बड़ा महान, क्योंकि आज के दिन दो फूल खिले थे जिनसे महका था हिंदुस्तान। यह उस गाने की पंक्तियाँ हैं जिन्हें जब मैं इंदौर में प्राइमरी स्कूल में पढ़ा करता था, तब 2 अक्टूबर के दिन मेरे आदरणीय प्रिंसिपल मुझे स्कूल सभा में गाने के लिए कहते थे। इस गाने को गाते समय मेरे शरीर का रोम रोम रोमांचित हो जाता था। मगर वह थी Late 60’s और early 70’s की बात। आज हमारे देश के अधिकांश नागरिक रोमांच की एक भयानक मनोदशा से पीड़ित हैं। रोमांच उत्पन्न हुआ है आशंका, भय और क्रोध। पिछले दिनों हमारे आसपास कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिन्हें देख और सुनकर लगता है मानो राजकाज को चलाने के लिए देश के नागरिकों के टैक्स के पैसे से नियुक्त राजकीय कर्मचारी स्वयं को नागरिक और कानून से ऊपर उठकर अपने को शासक समझ बैठे हैं। हम सभी इस बात से अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि जब-जब ऐसा हुआ है, जहां-जहां ऐसा हुआ है, वहां कहने को भले ही जनतंत्र हो मगर शासक तंत्र तानाशाह बना है और उसके खिलाफ हमेशा जन क्रांतियां हुई हैं। यह एक बहुत ही दुखद विषय है। आज के विषय पर आने से पहले हमेशा की तरह एक महत्वपूर्ण डिस्क्लेमर। पहला, हमारी किसी भी चर्चा का एक भी शब्द किसी भी पार्टी विशेष अथवा विचारधारा से कोई सरोकार न तो रखता है और न ही कभी रखेगा। दूसरा, हमारी हर एक चर्चा सिर्फ और सिर्फ हमारे पवित्र संविधान में शांतिपूर्वक तरीकों से भारत के नागरिकों में जागरूकता पैदा करने और आज के सोशियो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को एनालाइज करने का एक निष्पक्ष और निश्चल प्रयास भर है। आप में से बहुतों को मालूम होगा कि भारत की आज़ादी के फौरन बाद महात्मा गांधी ने 28 दिसंबर 1885 को मुंबई के ग्वालिया टैंक गामदेवी क्षेत्र में स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में मात्र 72 डेलीगेट पार्टिसिपेंट्स की उपस्थिति में स्थापित इंडियन नेशनल कांग्रेस मूवमेंट नाम के एक आंदोलनकारी संगठन की कांग्रेस के नेताओं से तुरंत भंग करने की इच्छा व्यक्त की थी। कारण था कि चूँकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम के इस मूवमेंट अथवा आंदोलनकारी संगठन ने भारत की आज़ादी के रूप में अपने उद्देश्य को संपूर्ण रूप से प्राप्त कर लिया है, इसलिए अब इस संगठन की कोई आवश्यकता नहीं रही है। हाल ही में 92 इयर्स के श्री कल्याणम, जो कि महात्मा गांधी के एक बहुत ही नज़दीकी सहयोगी थे, उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा है, गांधी जी ने भरपूर प्रयास किया था कि कांग्रेस को तुरंत भंग कर दिया जाए और उसके एवज में लोक सेवक संघ नाम की एक संस्था का निर्माण किया जाए, जिसके सभी सदस्य भारत के गरीब से गरीब व्यक्ति के उत्थान के लिए शपथ लें। गांधी जी का मानना था कि हमारे देश में बहुत अधिक जातीय और आर्थिक विषमताएँ हैं। हमारा देश एक गरीब देश है और इसके लिए सरकारी कर्मचारियों, विधायकों और संसद के प्रतिनिधियों के वेतन और भत्ते पाँच सौ रुपये की सीमा में तय किए जाएँ। हो सकता है कि आज आपको पाँच सौ रुपये बहुत कम महसूस हो, मगर महात्मा चाहते थे कि केवल सरकारी कर्मचारी, विधायक और संसद के प्रतिनिधि ही नहीं, बल्कि राज्यों के गवर्नर भारत के अंदर और भारत के राजदूत विदेशों में भारतीयों के सरल जीवन जीने का एक उदाहरण देश की जनता और सारे विश्व के सामने रखें। कल्याणम ने कहा, उन्होंने देश के शासन के लिए डूज एंड डोंट्स का एक सेट भी पंडित नेहरू को दिया था। अब जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात चल निकली है तो यहाँ यह बताता चलूं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस मूवमेंट के संस्थापक थे एक अंग्रेज, जिनका नाम था मिस्टर एलन ऑक्टावियन ह्यूम, और उनके साथ थे भारत के दादा भाई नौरोजी और दिनशा वाचा। इस संगठन के पहले इलेक्टेड अध्यक्ष थे श्री वोमेश चंद्र बनर्जी, जो कलकत्ता से आते थे। Mister Hume imperial civil services में काम करने वाले एक उदारवादी अंग्रेज उच्चाधिकारी थे। वह भारतीय ऑर्निथोलॉजी के जनक अथवा फादर ऑफ बर्डिंग भी कहे जाते हैं। 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से मिस्टर ह्यूम इतने आहत हुए थे कि उन्हें लगता था कि भारत में अंग्रेजी शासन बहुत ही निर्दयी और डिसऑर्गेनाइज्ड है और उसे सुधारने के लिए भारत के शासन की बागडोर भारतीयों के हाथ में होना चाहिए और उसके लिए देश का आजाद होना उन्हें बहुत ही आवश्यक लगता था। आपको यह जानकर शायद आश्चर्य होगा कि उन्हीं के नेतृत्व में हमारे ही प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश का इटावा जिला उस काल के भारत का अच्छी लोकल गवर्नेंस का सरताज बना था। मिस्टर ह्यूम की मनोदशा और भारत की आज़ादी के प्रति उनके भाव द ओल्ड मैन्स होप शीर्षक से प्रकाशित 1886 में उनके द्वारा लिखी एक कविता से पूरी तरह से स्पष्ट हो जाते हैं। कविता काफी बड़ी है, किंतु उनकी कुछ पंक्तियों को मैं आपको सुनाता हूँ। Sons of Ind why sit idle, wait for some Deva's aid, buckle to be up and doing, nations by themselves are made. इसका हिंदी तर्जुमा कुछ इस तरह से होगा। ए भारत पुत्रो, उठो और आलस्य त्यागो, देवों को मत निहारो, कमर कसो, उठो और कुछ करो, देश इसी से बनते हैं। हाल ही में मेरे हाथ लगी दसवीं कक्षा की सीबीएसई बोर्ड की एक किताब और उसमें एक प्रश्न ने मेरा ध्यान आकर्षित किया। प्रश्न था, What is the necessity of a political party for a democracy? Justify your answer or statement. इसके कुछ दिनों पहले एक और बड़ी अजीब बात हुई थी कि मेरे ही किसी मित्र ने भारत में प्रजातंत्र और उसके लिए होने वाले नित्य प्रतिदिन चुनावों के प्रति अपनी खीज और गुस्से का जबरदस्त इजहार किया था, ठीक उसी तरह जैसे कि आज भारत के अधिकांश नागरिक करते हैं। उनकी बातें सुनकर लगता था वे सब उपायों से निराश होकर उफनती नदी की बाढ़ में मझधार में फंसे हुए गुस्से और निराशा से कभी बाढ़, कभी नाव, कभी पतवार को ही कोसते अपने जीवन की अंतिम सांसों की ओर जा रहे हों। कुछ तो यहाँ तक कहने से नहीं चूकते कि अच्छा होगा यदि इस देश में तानाशाह की सरकार हो। यह एक बहुत ही गंभीर डेवलपमेंट है। इस विषय में हम फिर कभी किसी एपिसोड में विस्तार से चर्चा जरूर करेंगे। लौट कर आते हैं दसवीं कक्षा की सीबीएसई बोर्ड में दिए गए उस प्रश्न की चर्चा पर। मैंने जब उसी छात्र से इसका उत्तर जानना चाहा तब उस छात्र ने अपनी नोटबुक मुझे पकड़ा दी। उसमें उस छात्र के अध्यापकों ने जो उस बच्चे को सिखाया था उससे पैदा हुआ जवाब था, विस्तार से लिखा था। जवाब कुछ इस तरह से था। आधुनिक प्रजातंत्र का अस्तित्व राजनीतिक पार्टियों के बिना संभव नहीं है। राजनीतिक पार्टियों की प्रजातंत्र के अंदर महत्वपूर्ण आवश्यकता को समझने के लिए यह समझना आवश्यक है कि यदि चुने हुए प्रतिनिधि किसी पार्टी के ना होकर इंडिपेंडेंट हुए तो वे सब मिलकर देश की सरकार बना ही नहीं सकते, क्योंकि उनके पास पंचायत से लेकर संसदीय क्षेत्र तक कोई बहुमत वाली संस्था जिसे सरकार कहते हैं नहीं होगी, और ऐसी दशा में किसी भी देश का प्रजातांत्रिक तरीके से चलना असंभव हो जाएगा। बच्चे ने आगे अपने उत्तर को जस्टिफाई करते हुए लिखा, राजनीतिक पार्टियों का अस्तित्व रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी से पूरी तरह से लिंक्ड है, क्योंकि देश बहुत बड़ा और समाज बहुत जटिल होता है। इसलिए सैकड़ों हजारों मुद्दों पर नागरिकों की आकांक्षाओं को इकट्ठा करने और सरकार तक पहुंचाने के लिए राजनीतिक पार्टियां एक महत्वपूर्ण एजेंसी का काम करती हैं। वह आगे लिखता है, विभिन्न राजनीतिक पार्टियों में जो सत्तारूढ़ पार्टी बनती है वह गांव से लेकर संसदीय क्षेत्रों की समस्याओं और जनता के उत्थान के सुझावों को सरकार तक पहुँचाने का एक महत्वपूर्ण माध्यम होती हैं और यही कारण है कि राजनीतिक पार्टियाँ प्रजातंत्र में आवश्यक ही नहीं, बल्कि इसके बिना किसी देश का भी प्रजातंत्र चलना असंभव है। इस उत्तर को पढ़कर मेरे कदमों से मानो ज़मीन ही खिसक गई। मैं ये सोचने के लिए विवश हो गया कि यहाँ तो प्रजातंत्र और हमारे देश के संविधान की फंडामेंटल डेफिनेशन और सिद्धांतों का कितनी भयंकर निर्दयता के साथ मर्डर किया गया है और हमारे देश के भावी नागरिकों की फौज को स्कूलों और कॉलेजेस के क्लासरूम्स में यह सिखाया जा रहा है। इस शिक्षा को पाकर भारत का भविष्य का प्रजातंत्र कैसा होगा होगा कि भी नहीं। कोई वजह नहीं कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने शायद इस बात को महसूस कर लिया था और इसी कारण उन्होंने आज़ादी के तुरंत बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस मूवमेंट को तुरंत भंग करने की सलाह दी थी। आज उनके डेढ़ सौवें जन्मदिन पर यह प्रासंगिक है कि हम यह जानें कि पार्टी शब्द का हमारे अनअमेंडेड यानी कि ओरिजिनल संविधान में कहीं कोई ज़िक्र नहीं था। हमारे पवित्र संविधान को पहली बार पार्टी नाम का ये खतरनाक इन्फेक्शन लगा था। दिवंगत प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी के द्वारा 1985 में लाए गए फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, जिसे संविधान के टेंथ शेड्यूल में एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से डाला गया है। बस यहीं से हमारे जनप्रतिनिधि पार्टी और उनके आकाओं के गुलाम बन गए। पार्टी शब्द का ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में कोई मेंशन नहीं होने से पूरी तरह से स्पष्ट है कि संविधान के निर्माताओं ने पार्टी को और उनके आकाओं को पंचायत से लेकर संसद तक किसी भी किस्म की कोई भूमिका निभाने की गुंजाइश नहीं रख छोड़ी थी। मगर आज़ादी के 38 साल बाद एंटी डिफेक्शन कानून के आने के बाद इसमें एक भयंकर बदलाव आ गया और अब देश ऊपरी तौर पर भले ही स्वतंत्र लगे, मगर देश की जनता के प्रतिनिधि पार्टियों और उनके आकाओं या बहुत सपाट शब्दों में कहूँ तो उन आकाओं के अदृश्य मालिकों के पूरी तरह से गुलाम बन चुके हैं। सच माने तो इसका कारण मात्र देश और देशवासियों का दुर्भाग्य ही नहीं, बल्कि इस देश के महत्वपूर्ण नागरिक और संवैधानिक संस्थानों की लापरवाही भी है, जिन्होंने प्रजातंत्र अथवा जनतंत्र में से प्रजा और जन दोनों को ही बाहर निकालने में राजनीतिक गिरोह और उनके आकाओं को पूरा सहयोग देकर आज भारत के थ्री टियर डेमोक्रेटिक गवर्नेंस और उसके चारों स्तंभों को लगभग पूरी तरह से नेस्तनाबूद कर दिया है। संवैधानिक संस्थानों में नागरिक प्रतिनिधियों की जगह पार्टियों के एक तिहाई से भी अधिक गंभीर अपराधों को जन्म देने वाले अपराधी, कॉरपोरेट्स के टट्टू और पार्टी आकाओं के गुलाम बैठा छोड़े हैं। हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि हमारे देश के नागरिकों की आकांक्षाएँ इन संस्थानों में रेजोनेट होंगी? कोई वजह नहीं कि आज होने वाली हर राजनीतिक, सामाजिक, यहाँ तक कि धार्मिक प्रक्रियाओं में भी हम सामान्य नागरिकों की आकांक्षाओं का कोई रिफ्लेक्शन नहीं देख पा रहे हैं। इस बात को निरंतर चलती ठगी की इस प्रक्रिया को मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाकर समझाने का प्रयास करता हूँ।
एक बार एक सज्जन तीर्थ यात्रा पर निकले। गंगा किनारे बसे किसी महान शहर के रेलवे स्टेशन पर जैसे ही उन्होंने अपना कदम रखा, एक लड़का उनके पास दौड़ता हुआ आया। उनके पैर छूते हुए बोला, मामा जी मामा जी, मुझे पहचाना? भोले से सज्जन बोले, भाई तुम कौन? अरे आपने मुझे नहीं पहचाना? मैं मुन्ना, बहुत सालों पहले आपसे मिला था। खैर कोई बात नहीं, इतने साल हो गए, शायद इसी वजह से आप मुझे नहीं पहचान पा रहे हैं। मामा जी आश्वस्त होकर पूछ बैठे, बेटा तुम यहाँ कैसे? प्यारा भोला मुन्ना बोला, बस मामा जी यहीं पर हूँ, स्टेशन पर तीर्थयात्रियों की मदद कर कर अपने अगले जन्म के लिए पुण्य कमा रहा हूँ। मामा जी बड़े खुश हुए और चल पड़े भांजे के साथ शहर की तीर्थ यात्रा पर और सोचने लगे कि ईश्वर का बड़ा ही उपकार है कि चलो कोई तो मिला इस अनजान शहर में। और वहीं से शुरू हुई उनकी तीर्थ यात्रा, कभी इस मंदिर कभी उस मंदिर, और फिर अंत में पहुंचे गंगा घाट। गंगा घाट पर पहुंचकर मुन्ना से बोले, मुन्ना चलो गंगा नहा लेते हैं। जरूर नहाइए मामा जी, इस पवित्र नगरी में आए हैं तो गंगा की डुबकी नहीं लगाएंगे, ये कैसे संभव है? बस मामा जी लगे हर हर गंगे हर हर गंगे का जयकारा लगाते हुए गंगा में डुबकी लगाने। थोड़ी देर बाद जब बाहर निकले तो सारा सामान गायब, पैसा गायब, यहाँ तक कि वापस लौटने का टिकट भी गायब और मुन्ना भी गायब। बचा तो शरीर पर सिर्फ गीला तौलिया। बदहवास मामा जी पुकारने लगे, मुन्ना ए मुन्ना, मगर मुन्ना वहां हो तो तो मिले। मामा जी गीले अंडरवियर में तौलिया लपेटे आसपास आते जाते लोगों से पूछते रहे, क्यों भाई साहब आपने हमारे मुन्ना को देखा है? लोगों ने पूछा, भाई मुन्ना कौन? बोले, अरे भाई वही जिसके हम मामा हैं। लोग कुछ समझे नहीं। तो मामा जी बोले, अरे भाई हम जिसके मामा हैं वो मुन्ना हम पूछ रहे हैं। सारा दिन मामा जी शहर में तौलिया लपेटे भूखे प्यासे यहाँ से वहां दौड़ते रहे, मगर मुन्ना न तो मिलना था और न मिला। ये भोले भाले मामा जी जो यहाँ अपने मुन्ना भांजे को ढूंढ रहे हैं, यही हैं भारतीय नागरिक और वोटर, और मुन्ना भांजा है उनका वोट हथियाने वाला राजनीतिज्ञ। और इस तरह के कई मुन्ना भाइयों के गिरोह हैं हमारे देश की राजनीतिक पार्टियां, सभी पार्टियां। इसमें एक भी अपवाद के रूप में आज हमारे देश में मौजूद नहीं है। यह हमारे देश की विडंबना ही है कि हर पांचवें साल भारत के नागरिक चुनाव के प्लेटफॉर्म पर अपनी तीर्थ यात्रा पर उतरते हैं और कोई एक चालबाज मुन्ना भांजे की चाल में फंसकर अपना वोट गंवा देते हैं, क्योंकि यह चालबाज मुन्ना भांजा मासूम नागरिकों के चरणों में गिरकर चरण वंदना करते हुए कहता है, पहचाना मामू जी, मैं ही हूं आपका प्यारा मुन्ना भांजा, जिसे आप पांच साल पहले मिले थे, मुझे पहचाना नहीं? आप जैसे भोले नागरिक वोटर प्रजातंत्र की गंगा में डुबकी लगाते हैं, बाहर निकलकर पाते हैं कि वह शख्स जो कल तक आपकी चरण वंदना कर रहा था, अब आपका सॉवरेन वोट लेकर गायब हो चुका है और आप खड़े रह गए हैं समस्याओं के घाट पर, अधनंगे गीले अंडरवियर के ऊपर एक तौलिया लपेटे, और सबसे पूछ रहे हैं, क्यों भाई साहब, किसी ने आपका मासूम मुन्ना भांजा देखा या नहीं? इसलिए दोस्तों, सोच समझ कर वोट करें और संविधान द्वारा दिया गया अपना बहुमूल्य संप्रभु अधिकार, यानी कि आपका वोट किसी मुन्ना भांजे को नहीं, बल्कि अपने द्वारा अच्छी तरह से ठोक बजाकर जाने हुए कैंडिडेट को ही देकर अपना प्रतिनिधि चुनें। वह जनप्रतिनिधि जो आपके क्षेत्र और आपकी समस्याओं को पंचायत, नगर निगमों से लेकर विधानसभाओं से होते हुए संसद तक आपकी जरूरतों को उठाए और बहुमत से प्रदेश और देश की सरकारों का निर्माण हो। जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे, भारत की आर्टिफिशियल मॉक डेमोक्रेसी शासन में आपकी अपनी जनतांत्रिक भागीदारी कभी सुनिश्चित नहीं कर पाएंगे। आप हमेशा ठगे जाते रहे हैं और हमेशा ठगे जाते रहेंगे राजनीतिज्ञों, उनके गिरोह और उनके गिरोहों के सरदारों द्वारा। हमारे देश की शासन व्यवस्था यदि संविधान में दिए गए नियमों के अनुसार चलनी है तो संविधान में दिए गए पूरी तरह से स्वतंत्र जनप्रतिनिधियों को ही वहां पहुंचाना होगा। इस देश के नागरिकों का यही सबसे महत्वपूर्ण कर्तव्य है। एक टर्किश मुहावरा है, मैं उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको सुनाता हूं। जंगल उजड़ रहे हैं, मगर किस लिए? क्योंकि सारे दरख्त उसे उजाड़ने और काटने वाले कुल्हाड़े को ही वोट दे रहे हैं। यह सोचकर कि कुल्हाड़े का हैंडल तो उनकी पेड़ की लकड़ी से ही बना है, उनका अपना ही है। और अब इन सब तथ्यों को समझते हुए अपने और अपने आने वाली पीढ़ियों के भविष्य के बारे में विचार कीजिए। मेरी बातों में न जाकर अपनी आत्मा से बात विवाद करिए, अपनी आत्मा और मन से उनका उत्तर पाइए, अपना एक स्वतंत्र निर्णय बनाइए। मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले हमेशा की तरह रिमाइंड कर दूं कि हर मंगलवार शुक्रवार की शाम को इसी तरह अगले मंगलवार की शाम को हम एक बार फिर मिलेंगे DialogueWithProfNirmalGupta में और बात करेंगे एक कंटेम्प्रेरी इशू पर, आज के राजनीतिक परिदृश्य को सामने रखकर, मगर बिना किसी पार्टी या विचारधारा से प्रभावित हुए बिना। मैं दिल की गहराइयों से यह उम्मीद, विश्वास और एक्सपेक्टेशन के साथ कि आप आज की चर्चा पर अपने परिवार और साथियों के साथ विचार करेंगे, अपना स्वतंत्र निर्णय बनाएंगे और भारत के पवित्र संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और राष्ट्रभूमि में जनतंत्र की स्थापना और प्रसार के महान प्रयास में अपना योगदान करने की बात सोचेंगे। शुक्रिया कहते हुए आप सभी सुनने वालों से विदा लेता हूं। शुभ रात्रि, शब खैर एंड गुड नाइट। जय हिंद।